नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप और मैं हूं शभी आपके साथ। वफादारी और नेतृत्व के निर्देश को बिना सवाल किए लागू करने की खासियत रखने वाले आरसीपी सिंह को जदयू की कमान जब से मिली है, उसके बाद bihar की राजनीति का एक बड़ा सवाल सॉल्व हो चुका है। जी हां, हम उस सवाल की बात कर रहे हैं जो अक्सर bihar की राजनीति में गूंजता रहता है कि आखिर nitish kumar के बाद आगे bihar की राजनीति का कमान किसके हाथों होगा, नीतीश के बाद कौन? तो इस पूरे सवाल का जवाब आखिर क्या है, ये हम आपको बताते हैं। हालांकि अब तक यह आंशिक जवाब ही है। यह सवाल विधानसभा चुनाव के प्रचार के आखिरी दिन तेजी से उभरा था, जब नीतीश ने कहा कि यह उनका आखिरी चुनाव प्रचार है। बाद में उसके आशय को समझाया गया कि यह कथन सिर्फ इस विधानसभा चुनाव के लिए था। आरसीपी का राजनीतिक सफर बहुत लंबा नहीं है। राज्यसभा सदस्यता के लिहाज से देखें तो महज 10 साल, लेकिन उससे पहले भी प्रधान सचिव की हैसियत से वो nitish kumar के हर एक बड़े राजनीतिक फैसले के सहभागी रहते थे। nitish kumar के बारे में मान्यता है कि वे वन टू वन की गोपनीय वार्ता से परहेज करते हैं। हर एक राजनीतिक या आधिकारिक मुलाकात में उनके बीच तीसरे की मौजूदगी भी रहती है। मौजूद रहने वालों में आरसीपी का नंबर पहला है। अधिकारी या राजनीतिक सहयोगी के तौर पर आरसीपी nitish kumar के साथ लगातार जुड़े रहने वाले शायद पहले शख्स हैं। वे उन्नीस सौ अंठानवे में भारतीय प्रशासनिक सेवा के अधिकारी के तौर पर नीतीश से जुड़े, फिर कभी अलग नहीं हुए। आरसीपी की उम्र बासठ साल है, इसमें से तेईस साल से वे नीतीश से लगातार जुड़े रहे हैं। हाँ, कोरोना के चरम काल में वो करीब एक महीने भर अपने गांव में रहे। उस दौरान नीतीश के साथ उनकी रोज मुलाकात नहीं हो सकी। उनकी उस गैर हाजिरी पर सवाल भी उठे। कहा गया कि दोनों के बीच सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। नीतीश और आरसीपी दोनों इस तरह के सवालों का जवाब नहीं देते हैं। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर का जब जदयू से रुतबा बढ़ा, उस समय भी आरसीपी के कद को कम करने की चर्चा होने लगी। मझौले कद के आरसीपी से जब यह सवाल पूछा गया, उन्होंने अपनी ओर इशारा करते हुए सवाल कर दिया, इससे छोटा कौन मेरा कद कर सकता है। इसके कुछ महीने बाद ही प्रशांत किशोर जदयू से विदा हो गए। आरसीपी सामान्य परिवार से आते हैं। उनका गांव मुस्तफापुर नालंदा जिले में है। पिता सुखदेव नारायण सिंह मध्यवर्गीय किसान थे। पत्नी गिरिजा देवी विशुद्ध गृहिणी हैं। स्कूली शिक्षा हुसैनपुर हाई स्कूल और उच्च शिक्षा patna एवं जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय में हुई है। भारतीय प्रशासनिक सेवा में उन्हें यूपी कैडर मिला। उन्नीस सौ छियानवे में वो तत्कालीन केंद्रीय मंत्री बने।
बेनी प्रसाद वर्मा से जुड़कर दिल्ली आए तो फिर कभी सामान्य प्रशासन से नहीं लौटे। केंद्रीय मंत्री रहने के दौरान nitish kumar के विशेष सचिव बने। nitish kumar जब bihar के मुख्यमंत्री बने तो वह मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव बने। फिर 2010 में वीआरएस ले लिया। जदयू ने उन्हें राज्यसभा भेजा। राजनीति में आने के बाद भी उनकी अधिकारियों वाली दिनचर्या नहीं बदली। पार्टी कार्यालय या आवासीय कार्यालय में वो दिन में 10 बजे तक बैठ जाते थे। मुख्यमंत्री nitish kumar उन्हें रामचंद्र बाबू कहते हैं। आरसीपी आज भी निजी बातचीत में nitish kumar को साहब ही कहते हैं। पहले मंच से बोलने में उन्हें हिचकिचाहट होती थी, अब धड़ल्ले से बोलते हैं। भाजपा और आरएसएस के नेताओं के साथ उनके अच्छे संबंध हैं। बोलचाल में विनम्रता उनकी पूंजी है। मातहतों से बातचीत के दौरान उनके स्वर में आगाह के बदले आदेश का भाव होता है। पार्टी के संगठनिक महासचिव के तौर पर उन्होंने जदयू के कोर वोटर का हमेशा ख्याल रखा है। यही वजह है कि नीतीश उनमें अपने उत्तराधिकारी की छवि देख रहे हैं। तो साफ तौर पर इस सवाल का जवाब अब bihar की राजनीति में मिल चुका है, जो सवाल कई सालों से गूंज रहा था कि आखिर nitish kumar के बाद कौन उत्तराधिकारी होगा, तो शायद आरसीपी सिंह ही आने वाले समय में nitish kumar के बाद bihar की बागडोर संभालते नजर आएंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसे ही अपडेट्स के लिए आप हमारे साथ बने रहिए और देखते रहिए News4Nation। नमस्कार।